Hey aspirants, welcome back to our channel again. So आज हम लोग बात करने वाले हैं 28th of June 2022 के कुछ करंट अफेयर क्वेश्चंस के ऊपर। So let's get start with the first question and the first question is when is the United Nation Public Service Day observed? Right answer of first is C, which is June 23rd. Okay, तो यहाँ पे बेसिकली किस चीज़ के बारे में बात की जा रही है, नेशनल पब्लिक सर्विस डे के ऊपर। ओके, जो कि यूएन के द्वारा इसको किया जाता है। तो यहाँ पे हम लोग public institutions and public servants की बात करने वाले हैं। वाई? बिकॉज पब्लिक सर्वेंट्स जो होते हैं they have a huge role and contribution in development. Development के साथ साथ इकोनॉमी में भी काफ़ी इनका मतलब इंपॉर्टेंट रहता है, इंपॉर्टेंट इफेक्ट देता है ऑल ओवर द वर्ल्ड, ना कि सिर्फ इंडिया में, बिकॉज इंडिया में भी पब्लिक, पब्लिक सर्वेंट्स हैं जिनको हम लोग आई ए एस या फिर आई पी एस, आई एफ एस बोलते हैं, ये लोग हैं। एंड पूरे वर्ल्ड में हर कंट्री में ये सब चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाती है पब्लिक सर्विस। ओके, एंड साथ ही में यहाँ पे ये भी बोला जाता है कि इस दिन हम लोग इनकरेज करेंगे यंग पीपल्स को पब्लिक सर्वेंट बनने में या फिर पब्लिक सर्विसेज में अपना लाइक योगदान देने में। ओके, तो इन सब चीज़ों में भी या फिर अपना करियर परस्यू करने में बेसिकली किसमें, पब्लिक सर्वेंट में बनने के लिए, सब चीज़ों के लिए इस पर्टिकुलर डे को ऑब्जर्व भी यहाँ पे किया जाता है। ओके, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Next question is which state slash UT launched Mo bus service which was recently re-recognized by the UN Public Service Award? So right answer of second is it's D, which is Orissa. तो ओके, तो ओरिसा में मो बस सर्विस चल रहा है, ये आपको याद रखना है पहली चीज़। उसके बाद यूएन पब्लिक सर्विस अवार्ड भी इसको मिला है। ओके, तो यहाँ पे बोला गया था ओरिसा गवर्नमेंट को कि भाई आपके पास जो ना सिर्फ फॉसिल फ्यूल्स वाली गाड़ियाँ हैं और आपके पास मतलब कुछ भी ऐसा ऑल्टरनेटिव नहीं है ग्रीन एनर्जी के ऊपर। तो इन्होंने फिर 2018 में नवीन पटनायक जी, नवीन पटनायक यहाँ के सीएम है ओडिशा के, ओके याद रखिएगा। 2018 में यहाँ पे एक पब्लिक ट्रांसपोर्ट सर्विस को लॉन्च किया गया एंड उसको यहाँ पे मो बस सर्विस दिया गया। साथ में यहाँ पे एक मो ई रिक्शा भी बोला गया। इसमें बोला गया कि जो मो बस सर्विस है ये लॉन्ग डिस्टेंस को ट्रैवल करने के लिए, और जो छोटा वाला होगा उसमें हम रिक्शा यहाँ पे लगाएंगे, ई रिक्शा सिस्टम यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया शॉर्ट ट्रैवल के लिए। ओके, तो इसको मतलब यहाँ पे फिर रिकग्निशन किस चीज़ के लिए मिला इन सब, ये, क्योंकि ये सारी चीज़ें तो दिल्ली में भी हैं, पटना में भी है, मुंबई सब जगह पे है ही, इसलिए मिला। वाई? बिकॉज कोविड नाइन्टीन के टाइम पर इसने अपना काफ़ी बड़ा रोल यहाँ पे प्ले आउट किया था। ओके, एंड इसके थ्रू ही मतलब काफ़ी सारे लोगों की जान बच पाई थी, जो भी सप्लाईज थी वो, वो पर्टिकुलर जगह पे टाइमली पहुँच गया था। ओके, तो इस सब चीज़ों के लिए साथ में इसमें जो टेक्नोलॉजी लगा हुआ है वो रियल टाइम टेक्नोलॉजी कहते हैं इसको। ओके, जिसमें यहाँ पे live tracking location, travelling plan, planner और साथ में ई टिकटिंग, ई टिकट्स भी यहाँ पे तुरंत मिल जाता है। इस, इन सब चीज़ों के लिए इसको मिला गया। ओके, लेकिन मेन है कोविड नाइन्टीन। Okay, Next question is recent India recently announced Commonwealth Diplomatic Academy program with which country? Right answer of third is B, which is UK. Okay, तो Commonwealth में यहाँ पे सबको पता होगा कि भाई 56 members हैं 1931 में बना था। कॉमनवेल्थ वो कंट्रीज हैं जिसके ऊपर ब्रिटिशर्स राज करके गए थे, मतलब जहाँ पे ब्रिटिशर्स, ब्रिटिश रूल कभी ना कभी एक बार लगाया। ओके, तो ये 56 कंट्रीज यहाँ पे रिकग्नाइज की जाती है। ओके, तो उस टाइम से यहाँ पे किया जा रहा है और इंडिया और यूके ने अभी यहाँ पे कॉमनवेल्थ डिप्लोमेटिक अकेडमी प्रोग्राम यहाँ पे ओपन किया है, जिसके थ्रू यहाँ पे जो यंग डिप्लोमेट्स होंगे उनको यहाँ पे ट्रेनिंग दी जाएगी और उनको इस लायक बनाया जाएगा कि भाई जितने भी ग्लोबल चैलेंजेस हैं उनको वो फेस कर पाएँ और जितने भी मेंबर्स हैं इसके उनको एक टेंजिबल बेनिफिट प्रोवाइड किया जा सके। ओके, और ये सारी जितनी भी चीज़ें होंगी वो कहीं ना कहीं इंटरनेशनल कॉरपोरेशन में, एडवांस इकोनॉमी, सोशल डेवलप या सोशल डेवलपमेंट में और ह्यूमन राइट्स। ह्यूमन राइट्स तो मतलब कम आता है, लेकिन ह्यूमन राइट्स जो है वो कॉमनवेल्थ का अपना एक मोटो है कि भाई हम ह्यूमन राइट्स राइट्स के ऊपर काम करते हैं। तो इन सारी चीज़ों में यहाँ पे काम आने वाला है। तो ये काफ़ी एक अच्छा इनिशिएटिव है इंडिया और यूके बीच में। काफ़ी हम लोग भाई लगभग 1600, मतलब 1600 जब हमारा 1600 ये टाइम था उस टाइम से हम लोग का रिलेशन इसका चल रहा है ईस्ट इंडिया कंपनी के टाइम से ही, और अभी भी कायम ही है। Next question is narcotics drug and psychotropic substance act 1985 come under the jurisdiction of which union ministry as of June 2022? So right answer of fourth is A, which is Ministry of Finance. तो ये पहले मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में मतलब अभी तक था, लेकिन अब इसको हटा करके यहाँ पर से कट करके मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में डाल दिया गया है। क्यों? क्योंकि एनसीबी के बारे में आपने सुना होगा, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, ये होम मिनिस्ट्री के अंडर आता है और ये भी अब जो है ये भी अब होम मिनिस्ट्री के अंडर ही आएगा। ओके, तो ये क्या काम करता है बेसिकली टू जो यहाँ पे इलीगल ट्रैफिकिंग ऑफ ड्रग्स है उसको यहाँ पे रोकता है। एंड मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर मतलब बोला जा रहा था कि भाई आप सिर्फ फाइनेंशियल देखिए, बाकी हम देख लेंगे। एंड अब जितने भी मैटर्स इसके अंडर आएंगे वो सारा होम मिनिस्टर ही देखेगा, ओके, होम मिनिस्ट्री ही देखेगी जो उसके अंदर लोग आते हैं, अमित शाह जी <laughs> इंडिविजुअली नहीं देखने वाले। Okay, moving to the next question, who take over as a chief executive officer of NITI Aayog? So right answer of fifth is C, which is Parameswaran L Iyer. Okay, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वाई? Because NITI Aayog से यहाँ पे कुछ ना कुछ क्वेश्चंस हमेशा बन जाते हैं। ओके, लाइक कभी इसके चेयरमैन के बारे में पूछा जाएगा, कभी यहाँ पे सीईओ के बारे में पूछा जाएगा, और भी कई सारे क्वेश्चंस इसके ऊपर बन जाते हैं। ओके, लाइक नीति आयोग को कब लाया गया, किसको हटा करके लाया गया, तो इन सब क्वेश्चन के ऊपर बन जाते हैं। ओके, तो right answer of fifth is Parameswaran Iyer. Okay, इससे पहले यहाँ पे अमिताभ कांत थे जिनको सक्सीड करके ये बने हैं। कितने सालों के लिए? यहाँ पे 2 सालों के लिए बने हैं। और ये पहले क्या करते थे, पहले मत, मतलब इनका बेसिकली काम था, मतलब आईएएस ऑफिसर थे। ओके, मैं डेट ही लिखने लगा, आईएएस ऑफिसर, और ये 1981 के ये बैच के थे। ओके, ये भी याद रखिएगा। साथ में यहाँ पे अमिताभ कांत जो थे वो 6 ईयर के टर्म पे थे अभी, मतलब 6 साल उनका एक्सटेंड एक्सटेंड करते करते हो गया था। चेयरमैन कौन होता है नीति आयोग का? वो हमेशा नरेंद्र मोदी रहेंगे या फिर कोई भी प्रधानमंत्री रहेगा, लेकिन नरेंद्र मोदी अभी प्रधानमंत्री हैं इसलिए वो रहेगा, और वैसे चेयरमैन इसका प्रधानमंत्री ही रहता है। बहुत important question. Okay, next question is Who has been appointed as a new Director General of National Investigation Agency? So right answer of sixth is A, which is Dinkar Gupta. Dinkar Gupta क्या थे? ये फॉर्मर पंजाब के हमारे डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस थे। Okay, director general of police थे दिनकर गुप्ता जी, आईपीएस थे ये ऑलरेडी। ओके, मतलब जो भी डीजीपी बनेगा वो डेफिनेटली आईपीएस ही रहेगा। ओके, और इनको अभी एनआईए का चीफ बना दिया गया, फिर आप इसको डायरेक्टर जनरल भी आप बोल सकते हो। ओके, इसका मेन काम क्या होता है एनआई के, एनआईए का? It's counter terrorism task force of India. Okay, जितनी भी टेररिज्म से गतिविधियां जितनी भी होती हैं उनको ये रोकता है, उनको मार के उनको जन्नत पहुंचा देता है। ओके, और ये कब बना था एनआईए? 2008 में। और इसको सक्सीड कर, मतलब किसको हटा करके ये बने हैं, तो इनका नाम था योगेश चंद्र मोदी। ये भी आप लोग याद रखिएगा, ये भी कभी कभी क्वेश्चन पूछ देता है। Next question is who launch policy and portal of e education e auction for commercial earning NFR contract. तो राइट आंसर ऑफ सेवेंथ है C, which is ministry of railway. Okay, तो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे, रेलवे ने इस चीज़ को किया है किसके द्वारा? एक यहाँ पे सिस्टम बनाया गया I R E P S. क्या फुल फॉर्म होता है इसका? Indian railway e procurement system. इसके थ्रू ही यहाँ पे हम लोग कमर्शियल अर्निंग और एन एफ आर मतलब कि नॉन फेयर रेवेन्यू यहाँ पे हम लोग कलेक्ट कर पाएंगे। ओके, साथ ही में मेनली इसको किसके लिए किया जा रहा है? यहाँ पे बिडर्स, जितने भी यहाँ पे बिड करते हैं लोग, लाइक बोली लगाते हैं, उनके लिए यहाँ पे किया जा रहा है। और ये पूरा ई ऑक्शन है, यानी कि आप इंडिया में कहीं पर भी रहो आप लगा सकते हो ऑक्शन इसके ऑक्शन। ओके, इसके अंदर तो ये भी सही बात है, और आपको मतलब कॉन्ट्रैक्ट वगैरह यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये काफ़ी एक अच्छा बात है यहाँ पे मतलब कर दिया गया, इसको भी मतलब, अ, ऑनलाइन कर दिया है। ओके, मेन यही, यही था यहाँ पे। Next question is which company sign MOU with Belarus firm to supply of airborne defense suit? So right answer of eighth is B, which is BHEL. It's Bharat Electronic Limited. ये एक डिफेंस का, डिफेंस पब्लिक सेक्टर में काम करता है भेल। ओके, पूरा इन्हीं के ऊपर काम करता है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। ये भी याद रखिएगा, इसके अंडर ये काम करता है भेल। ओके, एंड ये किस, किस यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं? एयरबॉर्न डिफेंस सूट के ऊपर। ये क्या है? ये बेसिकली आप कह सकते हो कि जितने भी हमारे हेलीकॉप्टर में जो पायलट्स बने बैठे रहते हैं इंडियन एयरफोर्स के, उसको यहाँ पे दिया जाएगा। ओके, और ये क्या करता है? ये basically air to air missile जो है उनसे ये सुरक्षा करता है, साथ में एयर टू सरफेस मिसाइल जितने भी हैं उनको ये मतलब हटा, मतलब उससे मतलब अगर ले सपोज के लग जाता है तो उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये चीज़ें यहाँ पे है। एंड साथ में यहाँ पे अगर हम बेलारूस की बात करें तो बेलारूस और इंडिया का काफ़ी अच्छे खासे यहाँ पे रेस्ट्रिक्ट मतलब, अ, रिलेशन चलते रहते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आता। एंड, अ, अभी भी इनके साथ और भी हमारे बिजनेस अपॉर्चुनिटी है किस चीज़ में, डिफेंस के अंदर। ओके, एंड एक चीज़ यहाँ पे और है कि एयरबॉर्न डिफेंस जो सूट है ये फायर फ्रेंडली है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। ओके, और काफ़ी ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
Next question is which ministry approved it establishment of Bro Cafe at how many locations? So right answer of ninth is C, which is 75. इसको कौन बना रहा है? बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। ये बीच बीच में 75 ऐसे कुछ कैफेज यहाँ पे बनाए जाएंगे जो कि एकदम रिमोट एरियाज में होगा, मतलब जहाँ पे लोग कभी गए नहीं होंगे उस जगह पे भी यहाँ पे बनाया जाएगा। किस चीज़ के लिए? Tourism, economy growth and social economy development, social economy development, इन सब चीज़ों के ऊपर यहाँ पे काम किया जाएगा। ये 12 अलग अलग स्टेट में 75, 75 से मतलब जब भी देखो तो आप समझ जाओ 75 year of independence of India, ये भी आप, आप लोग याद रखिएगा हमेशा। अगर अभी 75 कहीं पर भी मिल रहा है तो ये चीज़ें, ओके। साथ में यहाँ पे बेसिक थिंग्स यहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी, ओके। और एज I told you यहाँ पे जॉब्स भी क्रिएट होने वाली हैं और इकोनॉमी एक्टिविटी तो मैंने आपको लोग को बताया है कि ये भी अच्छे खासे तरीके से काम होगा, ओके। तो ये भी अच्छी बात है, यहाँ पे डिफेंस के मामले में काफ़ी अच्छा काम चल रहा है। Next question is India ranked at which place in gold recycling with refinery capacity of 1800 ton? So right answer of 10th is C, which is fourth. यहाँ पे हम लोग फोर्थ पोजीशन पे हैं। फर्स्ट पोजीशन पे कौन है? चाइना, सेकंड पे इटली एंड थर्ड पे यूएसए एंड फोर्थ पे हमारा भारत देश, ओके। तो यहाँ पे according to World Gold Council, World Gold Council भी आप लोग याद रखिएगा, 2021 में हमने 75 टन ऑफ गोल्ड जो है वो रिसाइकिल किया था। रिसाइकिल कहाँ से करते हैं? जितने भी हमारे मदरबोर्ड्स होते हैं कंप्यूटर में लगे हुए या फिर मोबाइल फ़ोन में, उसमें कुछ कुछ वहाँ पे गोल्ड के कंपोनेंट्स यूज़ होते हैं, लाइक इन मदरबोर्ड किस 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 चीज़ के लिए? देखो यहाँ पे हमने सबने पढ़ा था एट्थ नाइन्थ में कि copper is a very great या फिर गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, लेकिन उससे अच्छा कौन सा मेटल है? सिल्वर। उससे अच्छा कौन सा मेटल है? गोल्ड। हम लोग ये गोल्ड और सिल्वर क्यों नहीं यूज़ करते, उसके पीछे कुछ रीज़न है। पहला तो भाई इकोनॉमिकल रीज़न ही है और उसके अलावा तो भाई छोड़ ही दो बाकी चीज़ें। तो गोल्ड जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से इलेक्ट्रिसिटी या फिर हीट को कंडक्ट करता है, तो इस इन सब चीज़ों के लिए मदरबोर्ड में लगाया जाता है और उसको फिर लेट सपोज मदरबोर्ड ख़राब हो गया तो वो गोल्ड को वहाँ से रिसाइकल करते हैं। तो इंडिया अभी फोर्थ पोजीशन पे है और 2013 से हमने 21 तक 1500 मतलब टन जो गोल्ड है वो रिकवर कर लिया है इन सब चीज़ों से, ओके। और भी अलग अलग चीज़ों से रिकवर करते होंगे, okay. Next question is, when has International Day in support of victim of atrocity being observed recently? So right answer of 11th is B, which is 26th of June. तो बेसिकली एट्रोसिटी का मतलब होता है टॉर्चर, तो इसको आप बोल सकते हो International Day in support of victim of torture, okay. तो यहाँ पे इसको UNGA, United Nation General Assembly ने इसको अडॉप्ट किया था 1997 में, I think दिसंबर के टाइम पे इसको अडॉप्ट किया था, ओके। इसके थ्रू यहाँ पे जितने भी लाइक फिजिकल टॉर्चर हो या फिर साइकोलॉजिकल टॉर्चर हो, दोनों को यहाँ पे प्रिवेंट करने की बात की गई है, लोगों को अवेयर करने की बात की गई है कि भाई टॉर्चर करने के बाद जो विक्टिम होता है वो आगे जाके वायलेंस भी बन सकता है। तो यहाँ पे दोनों को ही साइकोलॉजिकल जो जो क्या बोलते हैं साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट जो है वो प्रोवाइड करने की बात की है कि इनको जो, जो ऑलरेडी विक्टिम रह चुके हैं वो, और जो इन सारी चीज़ों को मतलब देते हैं, लाइक जो टॉर्चर करता है उसको, दोनों को यहाँ पे प्रोवाइड करने की बात की गई है और इन सब चीज़ों को यहाँ पे बंद करने की यहाँ पे पूरी तरीके से ब-, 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 मतलब बताया जाता है। ओके, और इसको हम लोग ऑब्जर्व करते हैं, सेलिब्रेट नहीं करते। Next question is which state has recently approved the 3700 mil-, megawatt Adani energy project? So right answer of 12th is C, which is Andhra Pradesh. यहाँ पे वाई छूट गया, ओके। तो यहाँ पे आंध्र प्रदेश की गवर्नमेंट ने बोला ठीक है भाई आप अपना प्रोजेक्ट लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसके अलावा यहाँ पे क्या होने वाला है, यहाँ पे 4000 लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलने वाली है। ये पूरा प्रोजेक्ट जो रहेगा कितना इसका मतलब कॉस्ट आने वाली है, कॉस्ट रहेगा 15,376 करोड़ रुपीज़। ओके, याद रखने की जरूरत नहीं है आपको। इसके अलावा यहाँ पे जो अडानी जो ग्रुप होगा ये बेसिकली जो फार्मर्स हैं वहाँ पे उनका लैंड यहाँ पे एक्वायर करेंगे, लाइक वो लीज पे लेंगे। ओके, और इन्होंने साथ में बोला गया कि भाई हम लोग 30,000 रुपीज़ पे करेंगे पर एकड़ पर एनम। ओके, याद रखिएगा पर एकड़ पर एनम, मतलब एक एकड़ पे आपको 30,000 रुपये मिलेगा एक साल के अंदर। अगर हम डिवाइड करें तो 2500 रुपये पर मंथ, जो कि ठीक ठाक है, लाइक कोई दिक्कत इसमें नहीं आ रहा। तो इनके द्वारा किया जा रहा है, चार अलग अलग यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पे किया जाएगा, और डिपेंडिंग कि भाई जिसकी जितनी, अ, लाइक डिमांड होगा उतना ही इस पर सप्लाई किया जाएगा। ओके, कुछ है जिसमें 1200 मेगावाट चाहिए, कहाँ कहीं कहीं पे 500 में ही काम चल जा रहा है। ओके, तो उसके साथ साथ में यहाँ पे जो इलेक्ट्रिसिटी का जो बिल होगा if I am not wrong low आएगा। ओके, because ये एक पूरा रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर काम किया जा रहा है। Next question is who has recently chair the cooperative council meeting name open network for digital commerce 2022? Right answer of 13 is C, which is Piyush Goyal. Okay, तो पीयूष गोयल साहब ने इस चीज़ को यहाँ पे इनॉग्रेट किया। ओके, आप कह सकते हो कि भाई जो भी चेयरमैन भी थे यहीं पे। एंड यहाँ पे बोला गया है कि भाई जितने भी लोकल इंडस्ट्रीज़ हैं इनको यहाँ पे अपलिफ्टमेंट करेगा, करेंगे। क्यों? क्योंकि जो इनका जो प्रोडक्ट है उसको हम ऑनलाइन वे में बेचने के लिए इनको एक प्लेटफॉर्म दिया जाएगा, just like Amazon and Walmart. Okay, तो यहाँ पे बोला गया, इवन ये भी बोला गया कि हम इसको ख़त्म करेंगे, मतलब टैकल करने की बात, ये ख़त्म तो नहीं कर पाएंगे, सीधी बात है। और यहाँ पे बोला गया कि भाई जो यूपीआई है इसके थ्रू हम इसको करने वाले हैं, और यहाँ पे एक नया प्लेटफॉर्म बनेगा जो कि पूरा इंडिया का, इंडिया रहेगा, इंडिया के लिए रहेगा, और जो, जो लोग होंगे वो अपना प्रोडक्ट इस पर्टिकुलर, हम्म, प्लेटफॉर्म पे बेच सकेंगे। ओके, इसके अलावा इस पर्टिकुलर चीज़ को 5 अलग-अलग सिटीज़ में ओपन किया जाएगा। ओके, डिपेंडिंग कि भाई कहाँ कहाँ पे कितने अच्छे तरीके से काम होता है, कितना अच्छा इंडस्ट्री है। अब किसी ऐसी जगह पे लगाएंगे जहाँ पे कोई इंडस्ट्री ही नहीं, लाइक लोकल इंडस्ट्री नहीं है, तो वहाँ पे नुकसान होगा, तो वहाँ पे लगाया जाएगा जहाँ पे इंडस्ट्री है। और ये किस किस चीज़ों में काम आने वाला है? Wholesale, mobility, food delivery, logistic, travel and urban services. जितनी भी अर्बन सर्विसेज हैं उन सबको यहाँ पे एक ही प्लेटफॉर्म के अंदर या फिर एक ही अम्ब्रेला के नीचे लेके आने की बात की गई है। Okay, next question is where has the Supreme Court recently abolished the constitutional right to abortion? So right answer of 14 is B, which is America. तो यहाँ पे ये क्वेश्चन आएगा कि इसको लाया कब गया था, तो right to abortion for womens कब आया था? 1973 में। कौन से केस में? एक लैंडमार्क जजमेंट था R O E versus Wade.
नाम भी इनका थोड़ा डिफरेंट रहता है। तो इस केस में 1973 में इस पर्टिकुलर चीज़ को लीगल कर दिया गया था, लेकिन अभी इसको वापस से ख़त्म कर दिया गया है। डिपेंडिंग भाई उनका अपना कुछ होगा, इसकी वजह से किया गया। Next question is recently who was honour with the golden achievement award? तो right answer of fifteenth is A, which is Vijay Amritraj. Okay, तो बेसिकली इनको ये किस अवार्ड जो है किसके द्वारा दिया जाएगा? International tennis hall of fame, basically इसको I T F बोलते हैं। Okay, I T F, international tennis hall of fame. Okay, London में हुआ था ये चीज़। ओके, और किस चीज़ के लिए? तो basically contribution in international team tennis. Okay, contribution in international tennis in the field of administration, promotion, education, even donation, साथ में यहाँ पे आउटस्टैंडिंग सर्विसेज इन स्पोर्ट्स, इन सब चीज़ों के ऊपर यहाँ पे दिया गया था इनको अवार्ड, इन्हीं सब चीज़ों के लिए। ओके, साथ में यहाँ पे ये भी बोला गया कि भाई जो पर्टिकुलर बंदा है यहाँ पे, ये जो है ये काफ़ी लंबे टाइम से इस पर्टिकुलर टेनिस स्पोर्ट में अपना टाइम दे चुके हैं, like that person has devoted a long time, तो इन सब चीज़ों के लिए यहाँ पे दिया जाता है। Okay, so next question is where has IAF recently participated in tactic, tactical leadership programs? Right answer of 16th is B, which is Egypt. तो इंडिया और इजिप्ट ने यहाँ पे किया था और साथ में और भी अलग-अलग कंट्रीज आई थी। कब से कब तक? ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून से लेकर के ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जुलाई तक ही चलने वाला है, अभी खत्म नहीं हुआ है। कहाँ पे हुआ था? Egyptian air force weapon school in Cairo. Okay, तो यहाँ पे ये यहाँ पे हुआ था। इंडिया से यहाँ पे दो सी सेवेंटीन यानी कि टू सी सेवेंटीन जो एयरक्राफ्ट है वो गया था, साथ में तीन मतलब C U thirty M K I ये एक एयरक्राफ्ट गया था, और fifty seven, fifty seven Indian air force के ऑफिसर्स गए थे। ओके, इस पर्टिकुलर एक्सरसाइज को कंडक्ट करने के लिए। इसके अलावा यहाँ इसका आउटकम क्या आने वाला है? इनहेंस डिफेंस कॉर्पोरेशन। ओके, साथ में एक्सचेंजिंग द बेस्ट प्रैक्टिकल्स, साथ में इंडिया, ये क्या लिख रहे हैं, इंडिया एंड इजिप्ट के बीच में जो डिफेंस रिलेशन है वो भी अच्छा होगा, और नॉर्मल जो बायलेटरल रिलेशन है वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे होने वाला है। साथ में इसको और भी अलग-अलग टैक्टिकल टैक्टिकल लीडरशिप प्रोग्राम जो है वो नेटो द्वारा ये किया जाता है। ओके, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आप जान सकते हैं इसके बारे में कि और कौन-कौन सी कंट्री ने पार्टिसिपेट किया था। टेन परमानेंट मेंबर्स जो हैं उन्होंने भी इसमें आए थे वो लोग। Okay, next question is where has the meeting between Turkey, Russia, Ukraine and United Nation on the issue of grain corridor held recently? Right answer of seventeenth is B, which is Istanbul. तो ये पर्टिकुलर इसलिए इस्तांबुल में हुआ था, किस चीज़ के लिए? एक्सपोर्ट ऑफ ग्रेन्स, जो कि कहाँ पे स्टक हुआ है? ब्लैक सी में। और रशिया को मतलब इन लोग को लग रहा है कि भाई रशिया जो उसको ऊपर कैप्चर कर लेगा, तो भाई कितना होगा? थर्टी से थर्टी फाइव मिलियन टन बताया जा रहा है। ओके, कि भाई इतना सारा ग्रेन जो है वो हमने मतलब ब्लैक सी में कहीं पे है, मतलब आ रहा है, कोई, कोई, कोई कब्जा वब्जा ना कर ले उसके ऊपर, इन, इन सब चीज़ों के ऊपर। ओके, साथ में इन्होंने बोला है कि भाई हमें एक पॉसिबल सेफ रूट चाहिए या फिर सी कॉरिडोर चाहिए ब्लैक सी में, ब्लैक सी के अंदर फॉर ट्रेड पर्पस।
और यहाँ पे रशिया, यूक्रेन, टर्की और यूनाइटेड यूनाइटेड नेशन सब आए थे यहाँ पे, अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव भेजे होंगे यहाँ पे और बात बात हुआ। साथ में यहाँ पे ये भी बात हुआ था कि भाई वॉर ख़त्म कर दो और अपने अपनी जगह पे वापस चले जाओ और जितना भी मतलब नुकसान हो रहा है उसको भरपाई करो, अपना ट्रेड वगैरह वापस से शुरू करो और पूरी इंडिया को जो भी आप लोग एक्सपोर्ट करते हो ग्रेन्स, वीट, ये सब वापस से शुरू करिए। Okay, next question is which state government has recently ban the entire of medium and heavy vehicles? Right answer of 18 is B which is Delhi. तो दिल्ली ने बोला है कि भाई जो नवंबर से लेकर के फरवरी तक का जो मंथ है, यहाँ पे भाई जो ठंडियों का पूरा मतलब समझ लो कि पूरा विंटर है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एयर पॉल्यूशन आता है, air pollution through medium and heavy vehicles. तो यहाँ पे हम लोग इस तरीके इसको या इस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में इसको हम लोग बैन कर देंगे। ओके, तो इनके लिए भी कहीं कहीं ना कहीं अच्छा, बिकॉज दिल्ली में पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है, वहाँ पे गाड़ी वगैरह भी काफ़ी अच्छे तरीके से चलती है और स्पेशली वहाँ पे जो उसकी जो नेबरिंग कंट्री स्टेट्स हैं उसके थ्रू काफ़ी पॉल्यूशन भी आता जाता रहता है वहाँ पे। तो उसको यहाँ पे टैकल करने के लिए बेसिकली एक ही चीज़ यहाँ पे बोला है इन्होंने कि भाई मीडियम और हैवी व्हीकल्स जो है उनको हम लोग एंट्री नहीं देने वाले, उनको घूम करके जाना पड़ेगा कहीं और से। ओके, दिल्ली में वो लोग नहीं आ सकते। तो ये भी ठीक ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई, एयर पॉल्यूशन को रोकना है। Okay, next question is recently India has reopen its embassy in which country? Right answer of 19 is C which is Vietnam. Okay, sorry it's Afghanistan. Okay, Afghanistan में यहाँ पे किया था, कहाँ पर? काबुल में। मतलब खोलने की बात बात चल रही है अभी, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी 15 कंट्रीज जो है उन्होंने ऑलरेडी अपना जो एम्बेसी है उसको वापस से रीओपन कर दिया गया। देखो अफगानिस्तान क्या है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, क्यों? क्योंकि वहाँ से हम सेंट्रल एशिया पहुँच सकते हैं, रशिया तक पहुँच सकते हैं, साथ में यूरोप तक, मतलब एक बार यहाँ पहुँचेंगे, यहाँ से रशिया, रशिया से यूरोप, यूरोप पहुँचेंगे। ओके, और साथ ही में जब भी पाकिस्तान से हम लोग लोहा लेंगे, लोहा मतलब जब भी थोड़ा बहुत अभी कभी मे बी इन फ्यूचर कोई प्रॉब्लम होगा तो अफगानिस्तान समहाउ हेल्प कर सकता है। इसकी ये भी हमें लग, मतलब है चीज़ें कि भाई करेगा तो उस सब चीज़ों के लिए भी अफगानिस्तान से हम लोग अच्छे रिलेशन बना रहे हैं। Last question is where has the longest Padma bridge has been inaugurated recently? So right answer of 20 is C which is Bangladesh. तो बांग्लादेश में यहाँ पे किया गया है बाय पीएम शेख हसीना जी। ओके, इन्होंने इस चीज़ को इनॉग्रेट किया था। इसके अलावा लॉन्गेस्ट ब्रिज है बांग्लादेश का और डोमेस्टिक फंड से ये बना है, मतलब ऐसा नहीं कि भाई दूसरी कंट्री या फिर लोन वगैरह लिया गया था, अपनी ही कंट्री के पैसे से इन्होंने किया है। ओके, कितना लंबा है? 16.115 किलोमीटर लॉन्ग है। और इसमें क्या क्या फीचर्स है? ये रोड भी है, रेल भी है और 4 लेन रोड है। Okay, 4 lane road and rail bridge यहाँ पे बनाया गया है। 21 डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पे ये लोग कनेक्ट करने वाले हैं और कोलकाता से जो ढाका का जो डिस्टेंस है वो भी इससे कम हो जाएगा, तो काफ़ी अच्छा डेवलपमेंट हो रहा है। Okay, thank you guys, thank you watching this video.